दोस्तों, अगर आपके घुटनों में दर्द बहुत ज्यादा हो रहा है, जोड़ों में दर्द बहुत ज्यादा हो रहा है, हड्डियों में दर्द बहुत ज्यादा हो रहा है, आप बहुत सारे इलाज कर चुके हैं, तो आज का ये नुस्खा आप कॉपी पे नोट कर लीजिए और सात दिन के लिए इसे फॉलो कर लीजिए। सातवें दिन आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपका घुटनों का दर्द कितने परसेंट ठीक हो गया, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट या फिर अस्सी परसेंट, क्योंकि ये नुस्खा इतना ही कारगर है, सात दिन के अंदर अंदर अपना असर दिखा देता है। दोस्तों, इस नुस्खे के साथ साथ मैं आपको बताऊंगी एक डिटॉक्स करने वाला ड्रिंक जो आपकी बॉडी को डिटॉक्स करता है, टॉक्सिन्स को बॉडी से रिमूव करता है। ये रिमूव करना क्यों जरूरी है टॉक्सिन्स को, यानी विषैले पदार्थों को? क्योंकि जब हमारे शरीर के अंदर वात और पित्त बढ़ जाते हैं तो जोड़ों का, घुटनों का दर्द या गठिया तक की समस्या हो जाती है। तो अपनी बॉडी को जब तक डिटॉक्स नहीं करेंगे तब तक कोई भी औषधि, कोई भी दवाई काम नहीं करती। तो इस नुस्खे का इस्तेमाल कॉपी पे नोट करके, टिक मार करके आप सात दिन तक करना है, सारे के सारे दर्द भूल जाएंगे। जब हमारे दर्द होता है तो दर्द हमें चिड़चिड़ा भी बना देता है। हम किसी से बात भी करते हैं ना तो ऐसे लगता है कि सामने वाले को लड़ाई कर रहे हैं ये। दोस्तों, ये चिड़चिड़ापन दूर हो जाएगा, आप बहुत स्मूथ और शांत नेचर के हो जाएंगे, आपको नींद बहुत अच्छे से आएगी, इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है। जो डिटॉक्स ड्रिंक है वो हमने कैसे बनाना है, ये ड्रिंक है, मैं आपको बता दूंगी कैसे बनाना है। पहले जान लेते हैं उस नुस्खे के बारे में। तो इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहली चीज जो हमने लेनी है दोस्तों वो है खसखस। खसखस को हमने क्या करना है, खसखस इतनी पावरफुल है कि भरपूर मात्रा में इसमें कैल्शियम और पोटेशियम होता है, जो कि हमारे दिल के लिए और हमारे जोड़ों के लिए, दोनों के लिए फायदेमंद है, अच्छी नींद लाने में सहायक है। दोस्तों, आपने आधा चम्मच खसखस लेनी है, एक बर्तन के अंदर आधा चम्मच घी डाल दीजिए। हर एक वात रोगी को रोजाना एक चम्मच गाय का देसी घी जरूर खाना चाहिए। तो हम गाय का ही दूध लेते हैं और जो मक्खन निकलता है, मलाई निकलती है, उसका मक्खन बनाकर हम घर पे घी बनाते हैं। तो ये गाय का घी है, आधा चम्मच घी आपने इस बर्तन में डाल देना है और आधा चम्मच जो खसखस है उसे भी डाल दीजिए। तीस से चालीस सेकंड के लिए आप इसे हल्का सा रोस्ट कर लीजिए। इसके बाद हमने इसके अंदर डालना है एक गिलास दूध। एक गिलास दूध डालना है जब तक इसको उबाला आता है। हम बात करते हैं तीसरी चीज की, उसका इस्तेमाल कैसे करना है, वो है दोस्तों सौंफ। आपने सौंफ लेनी है। सौंफ के बहुत सारे फायदे हैं, ये पत्थर तक को पचा देती है, लेकिन अगर आप रोजाना इसका इस्तेमाल करते हैं, ये नहीं है कि आज मैंने भारी भोजन किया है तो आज मैं सौंफ खाऊंगी या खाऊंगा और कल तो मैंने हल्का खाया था इसलिए मैंने सौंफ का इस्तेमाल नहीं किया। नहीं, आप भारी खा रहे हैं, हल्का खा रहे हैं, दलिया खा रहे हैं, ओट्स खा रहे हैं, या फिर आप चपाती खा रहे हैं, परोठे खा रहे हैं, कभी भी आपने खाना खाने के बाद सौंफ और गुड़ तो खाना ही है, तो पत्थर भी पच जाएगा। इतनी क्षमता होती है, आपके पाचन तंत्र को इतना दुरुस्त कर देगी। तो यहाँ हमने सौंफ जो है दो चम्मच ले लीजिए, तीन चम्मच ले लीजिए, जितना भी लेना चाहे ले ले। इसका हमने पाउडर बना लेना है और इस सौंफ का पाउडर का आधा चम्मच हमने इस दूध के अंदर मिक्स कर लेना है। बाकी को आप किसी भी डिब्बी में डाल के रख लीजिए। दोस्तों, ये उबाला आता होगा, सिम फ्लेम पर उबाला देना है इस दूध को, जो हमने खसखस और सौंफ वाला दूध तैयार कर रहे हैं। लास्ट चीज है दोस्तों इसमें ठूठी, यानी कि ड्राई कोकोनट। ड्राई कोकोनट को आप गर्मी या सर्दी दोनों टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, रिसर्च में ये चीज सामने आई है, जब भी किसी इंसान को भूख लगती है, उसके घुटनों में जोड़ों में दर्द होता है, तो ये एक ऐसा स्नैक्स है जो ड्राई कोकोनट है जिसका इस्तेमाल आप बहुत आराम से कर सकते हैं। दिल के रोगी भी बहुत आराम से कर सकते हैं। बस इसे चबा कर खाना होता है, अच्छे से चबा कर, ताकि इसका जो जूस है वो आपके अंदर जाए, फाइबर भी बहुत अच्छे से पेस्ट बन के आपके अंदर जाए। तो हमने यहाँ आधा इंच ड्राई कोकोनट को हमने क्या करना है, इस दूध के अंदर डाल देना है और सिम फ्लेम पर उबाला आने के लिए ऐसे ही रख देना है। ये दोस्तों ऐसा दूध तैयार हो रहा है जो घुटनों के दर्द को ठीक कर देगा। ध्यान रखिएगा, आप सौंफ का पाउडर बनाकर रख सकते हैं, बाकी दूध बनाकर नहीं रख सकते। दूध आपको रोज का रोज तैयार करना ही होगा। लास्ट चीज है मिश्री। स्वाद के आधार पर इसमें मिश्री मिक्स कर दीजिए। डायबिटीज है तो मिश्री, मिश्री का इस्तेमाल आपने करना ही नहीं है, ये आप जानते ही होंगे। दोस्तों, ऐसा दूध आपने रोजाना पीना है। अब बात आती है कि इसे पीने का समय क्या है, क्योंकि ये दूध कॉमन दूध नहीं है। ये दूध अगर आप एक गिलास पी लेंगे तो आप पूरी तरह से अपने आप को, पेट को भरा फील करेंगे। तो दोस्तों, इसका इस्तेमाल आपने शाम को चार से साढ़े चार के करीब करना है, यानी कि जब खाना खाए को दो से ढाई घंटे हो चुके हो, आपका पेट बिल्कुल खाली हो, किसी भी चीज को पचाने के लिए बिल्कुल तैयार हो, उस टाइम आपने इस सौंफ वाले दूध, खसखस और ठूठी वाले दूध का इस्तेमाल करना है। इस ठूठी को निकाल कर अच्छे से चबाकर खा लीजिए। दूध को गरम गरम नहीं पीना, ध्यान रखिएगा। दूध को आपने नॉर्मल सा करके पीना है, बिल्कुल नॉर्मल जैसे मटके वाला पानी होता है, इस तरीके से आपने इस तरीके से करके दूध को पीना है। फ्रिज में ठंडा नहीं करना। दोस्तों, एक हफ्ता यानी सात दिन गिनकर आप इसका इस्तेमाल कर लीजिए। फॉर्मूला इतना जबरदस्त है कि घुटनों के दर्द, जोड़ों के दर्द को ठीक कर देगा। नींद नहीं आ रही वो भी आसानी से आएगी। दोस्तों, इसका इस्तेमाल सात दिन करने के साथ साथ आपको मैं बताने जा रही हूँ डिटॉक्स ड्रिंक कौन सा है, उसे तैयार करना है हमें दोस्तों गोखरू के द्वारा। गोखरू के अंदर इतनी क्षमता है कि ये वात के कारण जो टॉक्सिन्स बॉडी में जमा हो जाते हैं, पित्त के कारण टॉक्सिन्स जमा हो जाते हैं, उसको रिमूव कर देता है। किसी इंसान को मूत्र रोग है, किडनी से संबंधित कोई समस्या है, तो उसमें भी गोखरू का पानी बहुत फायदेमंद है। आधा चम्मच गोखरू आपने रात को पानी में भिगो देने, सुबह इस पानी को उबाल लीजिए, हल्का सा ठंडा कर लीजिए और इस ड्रिंक को आप पी लीजिए। दोस्तों, इस तरीके से अगर आपने गोखरू का पानी और ये खसखस वाले दूध का इस्तेमाल कर लिया तो सात दिन के बाद पक्का मुझे कमेंट जरूर करिएगा। दोस्तों, ये इंफॉर्मेशन, ये जानकारी यही तक थी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए बहुत फायदेमंद होगी। अगर आपको ये अच्छी लगी, फायदेमंद है, तो आप इसे इस्तेमाल करने के सातवें दिन मुझे जरूर कमेंट करिएगा। और अगर आपके कोई सवाल है तो आप अभी कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।